Hi, I'm Sushmita Banerjee. So happy propose day to all of you. तो अभी valentine week है, तो एक लव वीडियो बनाना तो बनता है। पहले मैंने छह चीज़ें बताई थी जो करने से आपका relationship स्ट्रांग हो जाएगा और उस वीडियो को आप लोगों ने बहुत पसंद भी किया था। तो आज मैं छह चीज़ें बताऊंगी जो आपको किसी भी relationship में नहीं करना चाहिए। वो करने से आपकी relationship खराब हो जाएगी। So let's get started. पर उससे पहले मैंने पिछली बार ओपन माइंडेड कैसे बने उसके ऊपर वीडियो बनाई थी। अगर आप ओपन माइंडेड बनना चाहते हो तो वो वीडियो ज़रूर देखना। तो चलिए अभी आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Don't be over possessive. कई लोग ना चाहते हैं कि वो इंसान सिर्फ मुझसे बात करे, सिर्फ मेरी साथ घूमे, सिर्फ मेरी तरफ देखे, किसी और के बारे में सोचे भी ना। आपको नहीं लगता ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है? मतलब ठीक है, उनके लिए आप इम्पोर्टेंट हो, लेकिन दूसरे लोग भी तो इम्पोर्टेंट है ना। सिर्फ आप अकेले इंसान तो नहीं हो उनके लाइफ में। एक इंसान के लिए उनके पेरेंट्स, फ्रेंड्स, पार्टनर, उनका काम, ये सब इम्पोर्टेंट होता है। इस बात को समझो और उनको इतना ज़्यादा बेड़ियों में मत बांधो कि वो आपसे बहुत दूर चले जाए। तो उनको इतना टाइम ज़रूर दो कि वो दूसरों को भी टाइम दे पाए। Don't make fun of them. हाँ, वैसे तो हंसी मजाक ठीक है, पर कभी-कभी ना थोड़ा एक्सट्रीम हो जाता है और आपका एक जोक उनके अंदर गहरा असर कर सकता है कि आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा। हाँ, आपस में एक दूसरे के साथ मजाक कीजिए, वो ठीक है, लेकिन किसी तीसरे इंसान के सामने उनका मजाक ना उड़ाए, चाहे वो आपका पार्टनर हो या फ्रेंड हो। ये बात याद रखना। नो लाइस। एक सच छुपाने के लिए ना लोग कभी-कभी झूठ बोलते जाते हैं, बोलते जाते हैं और वो झूठ कब पहाड़ बन जाता है पता ही नहीं चलता और हम उसके तले दब जाते हैं। तो jhoot mat bolo यार, सच बोल दो। वो थोड़ा गुस्सा करेंगे लेकिन बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी ना। हाँ, अगर आप उनके भले के लिए झूठ बोल रहे हो तो बात अलग है। Don't cheat. Please उनको चीट ना करें। आजकल ना इस चीटिंग के वजह से सारे रिलेशन टाइम पास बन जा रहे हैं। अगर चीटिंग करके आप उनका ट्रस्ट तोड़ते हो तो उनका ट्रस्ट आपसे कम होता जाएगा और शायद जिस टाइम पे आप सही होंगे तब भी वो आपको ट्रस्ट नहीं कर पाएंगे।
Don't disrespect. Mutual respect बहुत इंपॉर्टेंट है। बद्री की दुल्हनिया में एक डायलॉग है ना, प्यार तो है लेकिन हम दूर है क्योंकि इस वक्त ना वो हमारी रिस्पेक्ट करता है ना हम उनकी। तो एक दूसरे को रिस्पेक्ट करना चाहिए, एक दूसरे के पसंद को रिस्पेक्ट करना चाहिए, एक दूसरे के जो करीबी लोग हैं उनको भी रिस्पेक्ट करना चाहिए। Don't take them for granted. कभी-कभी हम उनको थोड़ा ग्रांटेड ले लेते हैं, खासकर कि जब रिलेशन थोड़ा पुराना हो जाता है। हम ठीक से उनकी बात नहीं सुनते, उनको ज़्यादा टाइम नहीं देते, ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते, नेग्लेक्ट करने लगते हैं। हमें लगता है अरे ये तो यही है, मुझे छोड़ के कहाँ जाएंगे। लेकिन आपकी ये छोटी-छोटी चीज़ें धीरे-धीरे उनको आपसे बहुत दूर कर देती है, तो उनको कभी भी ग्रांटेड ना लेना। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होंगी। ये relationship है, कोई बच्चों का खेल नहीं, इसमें थोड़ी मैच्योरिटी चाहिए होती है। इसको संभालना इतना आसान नहीं, कुछ एफर्ट्स तो डालने पड़ते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday और Saturday को। Good bye and put some efforts into your relationship.